राधे राधे, जय श्री कृष्ण। Kartisha Creativity में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही प्यारे से सुंदर सा डिज़ाइनर Handbag का आइडिया शेयर करने वाली हूँ, जिसको मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताया है और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। और इस Handbag को आज हम बनाने वाले हैं दो अलग अलग तरह के कलर का कॉम्बिनेशन का यूज़ करके। तो मैंने यहाँ पे रेड और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन लिया है इस Handbag को बनाने के लिए। आप यहाँ पे कोई भी कलर का यूज़ कर सकते हैं इस Handbag को बनाने के लिए। और यहाँ पे देखिए इसके मैंने यहाँ पे दो दो पीसेस तैयार कर लिए हैं। तो रेड के मैंने यहाँ पे दो पीसेस तैयार कर लिए हैं और ब्लू के मैंने यहाँ पे दो पीसेस बना के तैयार कर लिए हैं। और इन दोनों के ऊपर मैंने यहाँ पे कॉटन का फैब्रिक लगाया है, इसके बीच में रबर शीट अटैच करी है और लाइनिंग के लिए मैंने यहाँ पे एक पुराने दुपट्टे का यूज़ किया है। तो चलिए अब मैं इसकी आपको मेजरमेंट बता देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो रेड कलर का जो पीस मैंने बना के तैयार किया है, इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे तेरह इंच रखी है और लंबाई इस पीस की यहाँ पे सोलह इंच है। तो जो रेड कलर के जो दो पीसेस मैंने यहाँ पे बना के तैयार किए हैं, इनकी मेज़रमेंट दोनों की यहाँ पे सेम है। अब मैं आपको ब्लू कलर की जो मेज़रमेंट है वो बता देती हूँ। तो ब्लू कलर की यहाँ पे चौड़ाई मैंने यहाँ पे नौ इंच रखी है और लंबाई इसकी सोलह इंच है। तो रेड और जो ब्लू कलर का जो फैब्रिक है, इन दोनों की जो लंबाई है वो सेम है सोलह इंच की। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए जो रेड कलर का जो फैब्रिक है, इन दोनों पीसेस में हमने यहाँ पे शेप देनी है। तो शेप देने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक पीस लेंगे रेड कलर का और इसको हम यहाँ पे बराबर से एक बार फोल्ड कर देंगे। इक्वली फोल्ड आपने यहाँ पे करना है, कहीं से भी जो कपड़ा है हमारा ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए बराबर से मैंने इसको फोल्ड कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए ये जो ओपन साइड है यहाँ से हमने निशान लगाना है। तो ऊपर से नीचे की तरफ हम चार इंच का निशान लगा देंगे चौक से। तो यहाँ पे देखिए चार इंच का मैंने चौक से निशान लगा दिया है। अब ऊपर की तरफ से हमने ढाई इंच का निशान लगाना है। जो ओपन वाली साइड है यहाँ से हम अंदर की तरफ आएंगे और ढाई इंच का निशान लगा देंगे। इसके आगे दोबारा से हम यहाँ पे ढाई इंच का निशान लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए ढाई ढाई इंच के मैंने दो निशान लगा दिए हैं। अब यहाँ पे जो बंद वाली साइड है यहाँ से हमने ऊपर से नीचे की तरफ आना है और तीन इंच का निशान लगाना है। तो यहाँ पे देखिए निशान मैंने लगा दिए है। अब जहाँ पे हमने चार इंच का निशान लगाया है और ढाई इंच का निशान लगाया है, यहाँ पर हम एक बिल्कुल सीधी लाइन खींच देंगे। तो यहाँ पे देखिए लाइन मैंने यहाँ पे खींच दी है। अब यहाँ पे देखिए जो तीन इंच का जहाँ पे मैंने निशान लगाया है और ढाई इंच का जहाँ पे निशान लगाया है, यहाँ पे हम हल्के से गोलाई दे देंगे। और जैसे हमने यहाँ पे शेप दी है इसी शेप में इसकी हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए गोलाई मैंने दे दी है। अब यहाँ पे जो हमने शेप बना के तैयार करी हुई है तो यहाँ पे हम इसकी कटिंग कर देंगे। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लग रही है, अच्छी लग रही है, तो आप इसे लाइक ज़रूर कर दिया करिए। और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और लाइक और सब्सक्राइब करने में जस्ट आपका एक सेकेंड लगेगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए पहले पीस की जैसे मैंने यहाँ पे कटिंग करी है, वैसे हम यहाँ पे दूसरे पीस की भी कटिंग कर लेंगे। तो दूसरे पीस के ऊपर हम यहाँ पे पहला पीस रखेंगे और सेम तरीके से हम इसके यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कटिंग हमारी हो चुकी है। अब यहाँ पे हम ब्लू पीस लेंगे जो हमने बना के तैयार किया हुआ था, इससे हम इसके यहाँ पे पॉकेट बनाएंगे। तो जो रेड कलर का जो पीस हमने यहाँ पे कटिंग करी है, इसके ऊपर हम ब्लू कलर की यहाँ पे पॉकेट लगाएंगे।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे zip से इसको फिनिश कर देंगे। तो इसके ऊपर हम यहाँ पे zip लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सत्रह इंच की मैंने यहाँ पे एक zip ली है, जिसके अंदर मैंने रनर को पहले से इंसर्ट कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए ब्लू पीस को हम यहाँ पे लेंगे और इसके बाद zip को हम यहाँ पे देखिए सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे रखना है और इसके ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद zip हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए सिलाई भी हमारी लग चुकी है और टॉप स्टिच भी मैंने इसके ऊपर लगा दी है। अब इस पॉकेट के कपड़े को हमने जो हमने रेड पीस बना के तैयार किया है इसके ऊपर हमने अटैच करना है और किस तरीके से अटैच करना है वो देख लीजिए। तो इस पीस को हम यहाँ पे देखिए रेड कलर के फैब्रिक के ऊपर रखेंगे और इसके चारों साइड से हम इसके ऊपर यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए इसकी चारों साइड से मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पे देखिए जो हमारी zip की साइड है यहाँ पे हम एक पतली सी पाइपिंग लगाएंगे। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो ये पाइपिंग लगाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पतली सी स्ट्रिप ली है जिसकी लंबाई यहाँ पे सोलह इंच है और इस स्ट्रिप की चौड़ाई यहाँ पे एक इंच है। अब यहाँ पे देखिए जहाँ पे zip है यहाँ पे हम इस पाइपिंग के कपड़े को रखेंगे, उल्टा करके हमने इसको रखना है और इसके ऊपर हम यहाँ पे एक साइड से दूसरी साइड तक पूरी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए सिलाई मैंने इसके ऊपर लगा दी है। अब ये जो स्ट्रिप है इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और एक साइड से पूरे दूसरे किनारे तक हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए इस स्ट्रिप के ऊपर मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। तो हमारी यहाँ पे एक पतली सी पाइपिंग यहाँ पे अटैच हो चुकी है zip के ऊपर। इससे जो बैग का लुक है काफ़ी देखने में अच्छा लगता है और फिनिशिंग के साथ हमारा ये बैग बन के तैयार होता है। और बाहर की साइड से यहाँ पे देखिए बहुत ही बड़ी पॉकेट हमारी बन के तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए जैसे मैंने पहले पीस में यहाँ पे पॉकेट को लगाया है वैसे ही मैंने यहाँ पे दूसरे पीस में भी सेम तरीके से मेथड को फॉलो करते हुए पॉकेट को अटैच कर दिया है। इसके चारों साइड से पहले मैंने यहाँ पे पॉकेट में सिलाई लगा दी है और इसके ऊपर यहाँ पे मैंने पाइपिंग को भी अटैच कर दिया है और बीच से मैंने इसमें एक सिलाई लगा दी है जिससे हमारी यहाँ पे दो पॉकेट बन के तैयार हो चुकी है बाहर की तरफ से। तो दूसरे पीस में जो हमारी पॉकेट बनी है यहाँ पे दो बनी है और पहले पीस में हमारी एक पॉकेट बन के तैयार हुई है। तो इस बैग में बाहर की तरफ से हमारी टोटल तीन पॉकेट बन के तैयार हो चुकी हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस Handbag को बनाने के लिए ना आप यहाँ पे कोई भी पुराने कपड़े का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके घर में पुरानी बेडशीट है, पुराने पर्दे हैं, पुराने दुपट्टे हैं या सूट के साइड से बचे हुए कपड़े होते हैं, ब्लाउज पीस हैं, कोई भी पुराने कपड़े का आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इस Handbag को बनाने के लिए। अब इस Handbag में हम यहाँ पे हैंडल को अटैच करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हैंडल बना के मैंने तैयार कर लिए हैं और इसकी लंबाई मैंने यहाँ पे चौबीस इंच रखी है और चौड़ाई इस हैंडल की यहाँ पे एक इंच है। तो चौबीस बाई एक इंच के यहाँ पे दो हैंडल बना के मैंने तैयार कर लिए हैं और इस हैंडल को यहाँ पे देखिए किस तरीके से हमने अटैच करना है वो देख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए हमने एक पीस लेना है और एक पीस के ऊपर हमने हैंडल को यहाँ पे देखिए बीचों बीच रखना है ऊपर की साइड से। तो यहाँ पे देखिए दोनों पीस में हम यहाँ पे हैंडल को रखेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए दोनों पीस के ऊपर मैंने हैंडल को अच्छे तरीके से स्टिच कर दिया है और अच्छे तरीके से हमारे जो हैंडल है इसमें अटैच हो चुके हैं।
और इसी के साथ यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए, जिस पीस पे मैंने बाहर की साइड से दो पॉकेट अटैच करी थी, इसके बीच में जहाँ पे मैंने सिलाई लगाई थी, यहाँ पे मैंने एक पतली सी पाइपिंग को अटैच कर दिया है, जिससे जो हमारी सिलाई है बीच की वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगी और इससे जो बैक का लुक है वो भी काफ़ी देखने में अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए, हम अंदर की साइड से भी एक पॉकेट को अटैच करेंगे। तो पॉकेट के लिए मैंने यहाँ पे लाइनिंग का एक पीस लिया है, जिसकी लंबाई यहाँ पे सोलह इंच है और चौड़ाई इस पीस की यहाँ पे नौ इंच है। तो सोलह बाई नौ इंच का मैंने एक लाइनिंग का कपड़ा लिया है। अब यहाँ पे देखिए, जिस पीस में मैंने यहाँ पे बाहर की तरफ से एक पॉकेट अटैच करी है, इसमें हम यहाँ पे अंदर की तरफ से पॉकेट को अटैच करेंगे। लेकिन उससे पहले हम लाइनिंग के कपड़े में एक तरफ से सिलाई लगा देंगे। कपड़े को अंदर फोल्ड करते हुए इसके पर हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए, एक साइड से मैंने इस लाइन के पीस पे सिलाई लगा दी है। अब इस लाइन के पीस को हमने यहाँ पे देखिए, जो दूसरा पीस हमने तैयार किया था, जिसमें हमने एक पॉकेट सिंगल पॉकेट लगाई बाहर से, इस लाइनिंग के कपड़े को रखना है और इसके तीनों साइड से हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए, तीनों साइड से मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। तो यहाँ पे देखिए, हमारा जो दोनों पीस है यहाँ पे बन के तैयार हो चुका है बैग का। और इसमें हमारी टोटल यहाँ पे चार पॉकेट बनी है और अंदर की साइड से हमारी एक पॉकेट बनी है, काफ़ी बड़े साइज़ की हमारी ये पॉकेट बनी है और बाहर की साइड से हमारी तीन पॉकेट बन के तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए, इसके ऊपर के लिए हम यहाँ पे स्ट्रिप तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, दो पट्टी बना के मैंने तैयार कर ली है इसके ऊपर के लिए और इसकी मैं आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। तो इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे सात इंच रखी है और लंबाई इस पीस की यहाँ पे सोलह इंच है। तो दोनों पीस की मेज़रमेंट यहाँ पे सेम है। अब इसके बीच में हम यहाँ पे zip लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैंने एक zip ली है और इसकी मैं आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। तो यहाँ पे zip की जो टोटल लेंथ है ये है अट्ठारह इंच की। अब यहाँ पे देखिए, इस zip को हम सबसे पहले अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, zip को मैंने अलग कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए, zip की जो सीधी साइड है इसको हम अंदर की तरफ रखेंगे। तो उल्टा करके हम यहाँ पे एक पीस के ऊपर रखेंगे और इसी के साथ यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिप ली है जिसकी लंबाई यहाँ पे सोलह इंच है और चौड़ाई इस पीस की यहाँ पे दो इंच है। तो सबसे पहले हम zip को रखेंगे उल्टा करके और इसके ऊपर यहाँ पे हम स्ट्रिप को रखेंगे zip के ऊपर और सबसे पहले इसको हम यहाँ पे अच्छे तरीके से पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि जब हम इसके ऊपर सिलाई लगाए तो जो हमारी zip है और जो हमारी जो स्ट्रिप है वो बिल्कुल भी इधर उधर खिसके ना। तो यहाँ पे देखिए, पिन से मैंने सारी जगह से इसको अच्छी तरह से सिक्योर कर लिया है। अब इसके ऊपर हम यहाँ पे एक साइड से लेकर पूरी दूसरी साइड तक हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर हम स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसके ऊपर मैंने यहाँ पे सिलाई कर ली है। अब यहाँ पे देखिए, इस zip को हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पे एक साइड से पूरी साइड दूसरी साइड तक हम इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए, टॉप स्टिच मैंने लगा दी है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो स्ट्रिप है इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसको डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई मैंने लगा दी है। तो यहाँ पे देखिए, दोनों पट्टी के ऊपर मैंने यहाँ पे zip को अटैच कर दिया है और जो स्ट्रिप थी वो भी मैंने इसके ऊपर अटैच कर दिया है। स्ट्रिप लगाने से फ्रेंड्स ये होता है कि जब भी हम zip को ओपन करेंगे तो कहीं पर भी जो हमारी zip है वो कहीं पर भी अटकेगी नहीं। अब यहाँ पे देखिए, इसके अंदर हम यहाँ पे दो रनर को इंसर्ट कर देंगे। एक रनर को हम एक साइड से डालेंगे और दूसरे रनर को हम दूसरे साइड से इंसर्ट कर देंगे। तो दो रनर को मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब यहाँ पे देखें, जो हमारा मेन पीस है इसको हमने इस पट्टी पर अटैच करना है और किस तरीके से अटैच करना है वो देख लीजिए।
इस पीस को हम उल्टा करके इसके ऊपर रखेंगे और एक किनारे से दूसरे किनारे तक हम सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए सिलाई मैंने इसके ऊपर लगा दी है। अब यहाँ पे देखिए जो इसके अंदर का एक्स्ट्रा पार्ट है वो हम यहाँ पे कट करके निकाल देंगे। और फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ आप इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स्ट्रा पार्ट था वो मैंने यहाँ पे कट करके निकाल दिया है। अब इसका हम दूसरा पीस लेंगे इस बैग का और इसको भी हम सेम तरीके से यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए इस पीस को हम उल्टा करके यहाँ पे रखेंगे इस पट्टी के ऊपर और एक किनारे से दूसरे किनारे तक हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए सिलाई मैंने इसके ऊपर लगा दी है और इसके साथ यहाँ जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो भी हम यहाँ पे कट करके निकाल देंगे। और फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जब आप वीडियो देख लेते हैं तो उसके बाद मुझे कमेंट ज़रूर किया करिए ताकि मुझे पता लग सके कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा पार्ट था वो मैंने कट करके निकाल दिया है। अब इसके अंदर हम यहाँ पे छोटे छोटे नोजेस लगा देंगे ताकि जब हम इसके हैंडल यहाँ पे निकालें तो कहीं से भी हमारे हैंडल के बीच में कहीं झोल ना आए। तो यहाँ पे देखिए मैंने कट लगा दिया है। अब यहाँ से हम हैंडल को खींच लेंगे और अच्छे तरीके से हम यहाँ पे दोनों तरफ से हैंडल को निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए हैंडल को मैंने यहाँ पे निकाल दिया है। अब सेम तरीके से हम दूसरी साइड से भी, भी यहाँ पे छोटे छोटे कट लगा देंगे और हैंडल को हम यहाँ पे निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए सारी जगह से मैंने कट लगा दिया है और यहाँ पे देखिए दोनों साइड से मैंने हैंडल को यहाँ पे खींच के निकाल दिया है। अब फ्रेंड्स इसके साइड में हम यहाँ पे देखिए टॉप स्टिच लगा देंगे इसी शेप में। तो दोनों साइड से हम यहाँ पे टॉप स्टिच लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने टॉप स्टिच लगा दिया है दोनों साइड से। अब यहाँ पे देखिए इसके साइड का हम यहाँ पे पार्ट बनाएंगे, पट्टी बनाएंगे, लेकिन इससे पहले नीचे की तरफ से हम यहाँ पे इसमें थोड़ी सी गोलाई दे देंगे। तो गोलाई देखिए किस तरीके से देनी है। सबसे पहले आप यहाँ पे बराबर से इस बैक के पीस को सेट कर दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए नीचे से हमने यहाँ पे दो दो इंच का यहाँ पे निशान लगाना है दो कॉर्नर से। तो यहाँ पे देखिए दोनों साइड से मैंने दो दो इंच का निशान लगा दिया है। अब यहाँ पे जहाँ हमने दो इंच का निशान लगाया है यहाँ से हम थोड़ा सा गोलाई दे देंगे और सेम दूसरी साइड से भी हम दो दो इंच का यहाँ पे दो साइड से यहाँ पे निशान लगाएंगे और इसमें भी हल्की सी हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे और इसी शेप में अब हम इसकी यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसकी हम यहाँ पे कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स दोनों साइड से मैंने यहाँ पे कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे देखिए इसका जो दूसरा पार्ट है इसको हम इसके ऊपर रखेंगे और इसी शेप में जो हमने नीचे से यहाँ पे कटिंग करी है इसी शेप में हम इसकी यहाँ पे गोलाई से कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए दोनों साइड से मैंने यहाँ पे कटिंग कर दी है।
तो नीचे से हमारे यहाँ पे थोड़ी सी गोलाई बन गई है इस बैग में। अब इसके साइड की पट्टी बनाने के लिए हम यहाँ पे इसका मेज़रमेंट ले लेंगे कि कितने साइज़ की हमने यहाँ पे पट्टी बना के तैयार करनी है। तो पट्टी का नाप लेने के लिए सबसे पहले आप बैग को इस तरीके से फ्लैट बिठा दीजिएगा और इसके बाद यहाँ पे हम मेज़रमेंट लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बीच का हम सबसे पहले मेज़रमेंट लेंगे तो यहाँ पे मेरा आ रहा है चार इंच। तो, तो चार इंच की हम यहाँ पे इसकी चौड़ाई रखेंगे। अब हम इसकी लंबाई नाप लेते हैं। तो अच्छे तरीके से आप यहाँ पे नाप ले लीजिएगा इंच टेप से। तो मेरा यहाँ पे अप्रॉक्स नाप आ रहा है twenty nine and half inch, लेकिन मैं इसमें एक इंच बढ़ा कर लूँगी। बाद में जो भी एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसको हम यहाँ पे कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए साढ़े उनतीस इंच मेरा यहाँ पे नाप आ रहा है। तो मैं यहाँ पे एक इंच बढ़ा के लूँगी साढ़े तीस इंच। तो टोटल लंबाई मैं यहाँ पे साढ़े तीस इंच रखूँगी इस पट्टे की। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए पट्टी मैंने बना के तैयार कर ली है। इसके बीच में भी मैंने रबर शीट को अटैच किया है और इसकी मैं आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। तो चार इंच इसकी चौड़ाई है और लंबाई इसकी है साढ़े तीस इंच। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने किस तरीके से इस पट्टी को अटैच करना है मेन पीस में वो देख लीजिए। तो यहाँ पे हम मेन पीस लेंगे और मेन पीस को हमने किस तरीके से अटैच करना है वो देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपने बैग को बिठाना है और इसके बाद आपने पट्टी को यहाँ पे देखिए किस तरीके से अटैच करना है, इसको आपने उल्टा रखना है। देखिए इस तरीके से जहाँ पे चार इंच की साइड है इसको बीचों बीच यहाँ पे हम रखेंगे किनारे से और इसमें सिलाई कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए किनारे से मैंने इसकी सिलाई कर दी है। अब यहाँ पे देखिए इस पट्टी को हमने इस तरीके से घुमाना है और इसको यहाँ पे घुमाते हुए इसमें हम यहाँ पे सिलाई लगाते हुए जाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पे पिन से इसको सिक्योर भी कर सकते हैं। तो एक साइड से दूसरे साइड तक हम पूरी सिलाई लगा देंगे इसमें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने एक साइड से दूसरी साइड तक पूरी सिलाई लगा दी है और ये जो हमारा जो एक्स्ट्रा है इसको हम यहाँ पे कट करके निकाल देंगे। थोड़ी सी पट्टी हमारी एक्स्ट्रा हो रही है, इसको हम यहाँ पे कट करके निकाल देते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको कट कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए जो पट्टी है इसको आपने किस तरीके से स्टिच करना वो देख लीजिए। यहाँ इस पट्टी को आपने यहाँ पे देखिए किनारे लाना है। देखिए फिर से देख लीजिए इस तरीके से आपने यहाँ पे रखना है और यहाँ पे स्टिच कर देना है। तो यहाँ पे देखिए किनारे से मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पे देखिए इसके दूसरे पार्ट को किस तरीके से आपने स्टिच करना है वो देख लीजिए। तो हैंडल को अच्छे तरीके से अंदर कर दीजिएगा और एक किनारे से दूसरे किनारे तक घुमाते हुए इसमें आप सिलाई लगा दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने एक किनारे से दूसरे किनारे तक इसमें अच्छे तरीके से सिलाई लगा दी है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा जो बैग है बनके तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ से बैग को सीधा कर लेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस बैग को बनाने के लिए ना आप अपने घर में आपके पास कोई भी पुराने कपड़े पड़े रहते हैं, किसी भी पुराने कपड़े का आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इस बैग को बनाने के लिए। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मेरे पास ना सूट से बचे हुए कपड़े पड़े हुए थे, तो उन कपड़ों का यूज़ करके मैंने इस बैग को बना के तैयार कर लिया है।
तो कपड़े थोड़े कम थे तो दोनों कपड़ों का अलग अलग कपड़ों का यूज़ करके मैंने इस बैग को बना के तैयार कर लिया है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये है इस बैग का फाइनल लुक। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा एक बहुत ही प्यारा सा दो कलर के कॉम्बिनेशन में एक बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा बैग बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पे देखिए आगे की तरफ से मैंने यहाँ पे फ्रंट में दो पॉकेट बनाई है, तो आपको पॉकेट ओपन करके दिखा देती हूँ। तो दो छोटी-छोटी हमारी बाहर की तरफ से पॉकेट बनी है और काफ़ी अच्छे साइज़ की हमारी ये पॉकेट बनी है। और बीच में मैंने यहाँ पे पार्टीशन लगा दिया है जिससे हमारा बैग का लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है। और दूसरी तरफ से यहाँ पे देखिए हम मैंने यहाँ पे एक सिंगल पॉकेट बनाई है, बड़ी पॉकेट हमारी बाहर की तरफ से बनी है दूसरी साइड से। तो बाहर की तरफ से हमारी टोटल तीन पॉकेट बनी है। और यहाँ पे देखिए मैं इसका आपको बॉटम में दिखा रही हूँ कितना प्यारा लग रहा है। तो दो कलर के कॉम्बिनेशन में अगर आप फ्रेंड्स इस तरीके का बैग बना के तैयार करते हैं तो आपका बैग देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। और इस तरीके की ना अगर आप इसको सेल करते हैं मार्केट में तो इसके जो प्राइस है वो भी काफ़ी अच्छे मिलेंगे आपको। और इसको मैं आपको ओपन करके भी दिखा रही हूँ। अंदर के साइड से भी हमने यहाँ पे एक बड़ी पॉकेट बनाई है। तो टोटल हमारी इसमें चार पॉकेट बनी है, बाहर की साइड से तीन पॉकेट बनी है और अंदर से एक बड़ी पॉकेट बनी है जिसमें आप अपने मोबाइल फ़ोन, पैसे, कार्ड कुछ भी रख सकते हैं। और दो यहाँ पे मैंने रनर लगाए हैं। और, और यहाँ पे देखिए ये जो बैग हमारा बना है काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ बना है। और फ्रेंड्स इस तरीके के जो बैग है ना मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सेल होते हैं। और इस तरीके के अगर आप बैग बनाते हैं तो इनको आप मार्केट में सेल करके बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। और इसकी मैं आपको टोटल कॉस्ट बता देती हूँ जो मैं यहाँ पे सेल करती हूँ। तो इसको मैं साढ़े चार सौ पाँच सौ के बीच में यहाँ पे सेल करती हूँ, क्योंकि इसमें आपका पूरा कॉस्ट अगर आप निकालेंगे तो यह आपका ये साढ़े चार सौ से पाँच सौ के बीच में बैठेगा। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है आपको पसंद आई होगी। अगर फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा भर भर के लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो अपना एक सब्सक्राइब करके आप Kartisha Creativity को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई आइडिया के साथ, एक यूज़फुल आइडिया के साथ। तो तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए और आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।